पहले मिस्टर बच्चन, फिर सल्मान खान, फिर शारुख खान, क्या आपको लगता है कि आईफा को कोई एक नया ब्रैंड अमबैज़र चाहिए, आर यू रेड़ी फो दे ब्रैंड अमबैज़र शीप अप आईफा? पिछले साल जिस सवाल का जवाब टाल गए थे शारुख खान, आईफा अवाद्स की शान बनने का वही सवाल एक बार फिर खड़ा हो गया है, जूम आपको बताएगा कि कौन सा टॉप खान बनने जा रहा है, इस साल सिंगपॉर में होने वाले आईफा का सबसे बड़ा सेना पती, दो साल पहले, बिग बी के आईफा को बाई बाई कहने के बाद, कौन सा बॉलिवुद स्टार अमिताब बच्चन की वॉइट को फिल करने का दम दिखाएगा, मी सलमान खान, मी कमिंग टू श्री लंका वेरी सून, 2010 में आईफा में अपना जल्वा दिखाने वाले सल सलमान खान, या फिर 2011 में आईफा पर चाने वाले किंग खान, सलमान शारुख और आमिर में से मिस्टर परफेक्शनिस्ट की दाविदारी तो पहले ही खमत है, आखर वो कभी किसी अवार्ड नाइट में जाना पसंद जो नहीं करते, पर इससे पहले कि हम आपको ये बताए की बचे हुए दो दिगज खान्स में से किसके हाथ में आ रही है आईफा की कमान, पहले जरा एक और नहीं दाविदार से मिल लीजिए। सूतरों की माने तो शारोखाम टोरांटो की बाद इस बार भी सिंगापोर में होने वाले आईफा आउट्स की बागडोर अपने हाथों में लेने जा रहे हैं। में होस्ट, गेस्ट या परफॉर्मर किसी भी तौर पर शारुख खान की मौझूदगी सल्मान खान को भला सिंगपॉर कैसे ले जाएगी वहीं रितेश देश्मुख और बमन इरानी की जगह आएफा को होस्ट करने जा रहे शाहिद को हो सकता है एक नया साथ ही मिल जाए पर अगर वो होस्ट शारुख खान हुए तो अरे आप तो पलट गए शाहिद शारुख के होने से कुछ तो परिशानी जरूर होती होगी आपको तो शाहिद को परसनल लेवल पर जाना बिलकुल भी पसंद नहीं है फिर तो अब हम आपको जो दिखाने जा रहे हैं वो भी साशा को जड़ा भी पसंद नहीं आने वाला आइफा की जिस प्रेस कॉन्फरेंस में शाहिद सबसे आइफा का होस्ट बनने का एकसाइट्मन शेय करने आये थे वहाँ उनकी और विपाशा की इन नजदीकियों का फसाना बन गया पिछले दिनों रहे दोनों के लिंक अप के चर्चे एक बार फिर इन तस्वीरों की जबानी अपनी कहानी खोजने निकल पड़ी ये इसलिए भी हुआ हो सकता है कि साशा की आइफा का होस्ट बनने की खुशी बिपाशा की मौजूदगी में कुछ ज्यादा ही बढ़ गई हो और शायद उन्हें भी ये पता ना रहा हो कि जल्द ही शारों आइफा को जॉइन कर उन्हें मिल रहा लाइम लाइट छीनने वाले हैं और रुद्रानी चटोराज, जूम, मुंबरी